हेलो आल आफ यो और वेल्कम ओन गेट आकेडमी सो सबसे पहले कॉंक्शलीशन उन स्टोडेंट को जिन्होंने इस बाद गेट 2022 में मतलब अच्छा किया है और एक अच्छी रैंक उनोंने जो है वह स्कूर किया है और उन लोगों को भी जिन्होंने कम से कम एट लीस्ट अफा आपने कंट्रोल में नहीं होता है अगर आपने अपने परसंद दिया है और कुछ न कुछ आपके रैंक आई है तो आपको नर्वस नहीं होना है तो कि आपको अपर्चुनिटी मिलेंगी और आप उनमें अच्छा कर सकते हो तो आज हम लोग अभी डिसकस करेंगे और आपक और डारिक्ट जैसे पीजडी के लिए अगर आप इन्रोल करना चाहते हो तो उसके लिए लास्ट के दो तीन साल के कटाप को अपन देखेंगे और यह कटाप जो मैं भी डिसकस करने जा रहा हूं आईसे बैंगलॉर का यह ऑफिसियल साइट से हमने जो है वो डाउनलोड कि जो लोग मतलब फुली रसस ओर्यंटेड मतलब अगर देख रहे हैं और ऐसा नहीं कि रहेगा देखो आईसे बैंगलॉर से प्लीस्मेंट भी बहुत बढ़िया होते हैं ठीक है तो इस सीच को भी आप माइंड में रखी है का आईटी बॉंबे और आईसे बैंगलॉर दोनो प्लीसमेंट पॉइंट आफ या इस इसके गारंटी है कि आपका प्लीसमेंट होना ही होना है तो ऐसे इंसिच्टूट में ठीक है आप कौन सी ब्रांच को देख सकते हो या उन ब्रांच का लास्ट के दोदीन साल में कटाफ क्या जारा है ठीक है वो सारा का सारा हम लोग जैसे और भिग बहुत सारी इंटर्डिस्प्लिनी ब्रांचेशS v canceled AA, बहुत सारी code science related होती है तो उनमे भी आप जा सकते हो ठीक है उनमें भी आप मतलब apply कर सकते हो और वहां पे हरेक branch का almost placement है ठीक है 2ड़ा सा प्रांच की 10 में आप मतलब जैसे वह ब्रांच तोड़ा ज्यादा प्रफर करिएगा जो तोड़ी सी कम्प्यूटिशनल आर रेलेटेड है क्योंकि आपको भी पता है डाटा डेटा साइंस या ए आई का जो है आटिफिशल आइंट रिजन्स का काफी अभी इसकोप है मार्केट में प्राइवेट सेक्टर में ठीक है तो उसके एकॉर्डिंग आप प्लान कर सकते हो तो उन सारी चीशों पे जो है वो हम लोग अभी डिसकस करेंगे और देखेंगे कि लास्ट के एक दो साल से क्या कटा अफजार है और कैसे आप उनको प्लान कर सकते हो ठीक है चलिया तो बहुत बड़ा एक कन्फ्यूजन रहता है माइंड में कि जैसे रिजल्ट आ गया एक रहेंग का गया अब इस रहेंग पे हमें क्या मिलने वाला है कैसे हम चीजों को मतलब प्लान करें क्योंकि देखो होता क्या है कि इतने सारी इंसिट्यूट है अब अगर मान लो आपकी रैंक बहुत बड़ी आई है फिर तो आप आंक बंद करके दो चार इंसिट्यूट में आप अपलाई कर सकते हो और आपका मोस्पवली हो भी जाएगा बट अगर रैंक आपके थोड़ी से एवरेस है तब मन में एक ड सब्सक्राइब करें और कैसे करें जिससे मतलब थोड़ा फ्यूचर जो है वो सिक्योर हो जाए उतना ज्यादा मतलब वो ना रहे तो यह मेरा चोटा सा इंडोटेक्स ने आप एक बार देख ली सेगा यह इंपोर्टन नहीं है तो एक बार हम लोग डेस्कस करते हैं कि कैसे प्लान कर सकते हैं तो मैं ओपन करता हूं जो ऑफिस्याद डेटा है तो सबसे पहले सो है डारिक्ट अम्टिक दो हजार एक केस्ट अपन देखते हैं पहले ठीक है डारिक च्ट एडमिशन 221 केस सो जस्सके में वन मैंट इसका बैक्ग्राउंड कर देते हैं हम लोग चेंज ठीक है चालो तो अब इसमें देखो अपने को थोड़ा यह समझना है कि कैसे है देखो सबसे पहले अगर अपन बात करें Mtech के लिए है ठीक है highest and lowest और यह official side से मैंने मतलब वहां से pick किया है तो आप भी वहां से यह देख सकते हो और other जो है year का भी आप compare कर सकते हो तो जैसे यहां पर अगर आप देखोगे तो Mtech के लिए 2021 का सो scorecard इन्होंने accept किया था highest and lowest type से तो सबसे पहले देखो aerospace में कौन-कौन से लोग apply कर सकते हैं यहां पर देखो aerospace में कौन-कौन से एक तो aerospace वाले तो apply करी सकते हैं दूसरा civil वाले भी apply कर सकते हैं chemical वाले भी apply कर सकते हैं EC वाले अप्लाई कर सकते हैं तो सबसे पहले देखो मैं बात करता हूँ मेकानिकल के रिगाड़े तो मेकानिकल में जनरल का जो कटाफ गया था हाइस्ट गया 915 ठीक है और लोएस जो है वो 850 गीट स्कोर काड़ गया था हाइस कितना है 915 लोएस कितना 850 किसके लिए ओपन काटेगरी के लिए जनरल के लिए ठीक है नेक्स अगर हम बात करें OBC के लिए ठीक है OBC के लिए कितना गया हाइस्ट जो है वो 869 वाले कंडिडेट ने अप्लाई किया लोएस कितना इन्हों ने एकसेप्ट किया था 806 कितना गया एस्ट के लिए एस्ट के लिए 669 लोवेस्ट भी 669 इसका मतलब एक ही कंडिडेट ने अप्लाई किया होगा या एक ही किनों ने मतलब दिया होगा उसके बाद फर EWS में आज आई एकनॉमिकल वीकर सेक्शन में 850 मैक्सिमम 806 क्या है लोवेस्ट है प्व्ड और यह इनों ने यहाँ पर डेटा रिलीज नहीं किया है तो मोस्ट पॉबली अदमिशन यहाँ पर किसी ने लिया ही नहीं होगा या किसी ने अप्लाई ही नहीं किया होगा ठीक है तो यह हो गया अब इसी में भी यहाँ पर किसी ने अप्लाई नहीं किया होगा या एक दो 426 and 421 ठीक है 426 and 421 तो एक या दो लोगों को एसी में इनों ने दिया होगा इसी में इसी ब्रांच में केमिकल में अगेन फरसे कोई अप्लाई नहीं किया होगा 752 इसका मलब एक कंडिटेट्स हो है वह हो गया और वह हो गया ठीक है तो पॉपल्शन ऑपल्शन डेपार्टमेंट में भी आप केमिकल वालों ने अप्लाई किया होगा अब एकसी का समसी है पहले एकसी XC में 921 ठीक है high मनलब journal के लिए था and lowest था 878 878 ठीक है 835 OBC के लिए था highest and 101 lowest ठीक है 659 था highest SC के लिए 584 था क्या lowest SC के लिए ST में किसे ने apply नहीं किया XC से EWS में 848 and 848 इसका मतलब एक seat EWS को इन्होंने दीती एक candidate को इन्होंने select किया था ठीक है जिसी जितने पर open हुआ उतने पर इन्होंने close कर दिया तो एक ही candidate को इन्होंने हाँ पर दिया अगें फ़रसे PWD और यह सब किसे ने किया ही नहीं होगा ठीक है यहां पर specialization नहीं होता है फ़रसे देखो other IIDs and NIDs में क्या होता specialization होता है इसे mechanical में thermal हो गया production हो गया ठीक है design हो गई यहां पैसा नहीं है civil में transportation हो गया structure हो गया geotek हो गया तो यह होता है कहां पर IIDs में IISC में common MTEK चलता है बस ठीक है सारे subject आपको पाढ़ने होते है फिर उसके बाद 716 पे यह जो है OBC में इन्होंने दिया and 562 700 यह HC के लिए and 490 minimum 633 is a highest and 414 lowest ठीक है फिर EWS के 712 and 511 यहां पर फिर से कोई handicapped और यासा category वाला नहीं मिला होगा तो उचने apply नहीं किया chemical के लिए 958 is a highest clear 710 lowest यह general के लिए हो जाएगा 706 जो है यह OBC के लिए highest था 406 यह lowest था काफी कम है ठीक है 686 यह आपका SC के लिए था and 410 जो है वो SC के लिए 601 जो है ST के लिए and 398 मतलब lowest होग ST के लिए 706 EWS के लिए highest है and 564 lowest यहाँ पर देखो PWD वाला candidate देख दो आ गए 694 and 560 यह आपका highest and lowest हो गया PWD कर्टेगरी में ठीक है अपनी को देखना है mechanical वालों में क्या गया था तो mechanical वालों में अपन देखते हैं मेली mechanical के लिए अपने को समझना है यहाँ पर अब देखो mechanical में mechanical में 969 M.TEC के लिए highest गया था general का डेगरी में 969 अब आप आइडिया लगा सकते हो 854 lowest इनोंने जो दिया है offer जरनल में 854 O.B.C में 854 is the highest and 789 is the lowest जो admission इनोंने दिया ठीक है S.T के लिए 823 is the highest 759 is the lowest S.T के लिए 792 is the highest 440 is the lowest ठीक है यह जो इनोंने call किया E.W.S में 854 यह highest गया 8190 है वो लोवेस्ट गया P.W.D में 727, 727 यानि एक ही सीट रही होगी P.W.D में clear जो इनोंने adopt की मलब दी यहां पर उसके बाद IN वाले अगर कोई हैं और W वाले हो तो वो अपना देख सकते हैं बड़ यह अपना domain नहीं है तो यहां पे आप एक सी थोड़ा सा देख सकते हो कि mechanical वालों के लिए यह ठीक ठाक मतलब गया है cut-off जैसे कोई चैनल का टेगरी का होगा तो यह जैसे हाइस्ट गया अब अब बोलोगे सर यह तो मालब 9.69 आप मानगे चलिए कि under 20 या under 15 के आपस इसके रैंक रही होगी यह 15 या 20 के आपस इसके रैंक रही होगी तीक अब उस साल का कटाफ कितना मैंला गेटिट स्कूर कार्ट रैंक कितना था तो इक सक्ट में नहीं बूल पाऊंगा थेक एक यह इस साल का तो आपको यह जल्दी मिल जाएगा ठीक थाक मतलब रैंग पे मिलेगा आपको और आप मान के चलिए कि जर्नल में अंडर 50 रैंग ठीक है जर्नल में अंडर 50 रैंग आप लख लीजिए OBC में आप अंडर 100 रैंग लख लीजिए EIR 100 रैंग के अंदर ठीक है SC and ST में आप SC में मान लिजिए कि 500 के आज पास और ST में 200-300 रैंग और आप लिजिए 700 के नियर बाउट आप बोल सकते हो आपको यह मिल जाएगा ठीक है SC Bangalore तो यह जो है वो last year का एक है 2021 का ऐसे ही data जो है वो 2020 का भी है ठीक है लेकिन वह पढ़ने से कोई फायदा नहीं आप अफिसियल साइट पे एक बार जाके उनका दीख सकते हो ठीक है पहली से ठीक है दिखाने को मैं दिखा दूंगा वो भी uploaded था बट यहां पर मिल नहीं रहा है तो आप वहां से डारिक ले सकते हो मुझे एक चीज़ आपको यह दिखाना था कटाफ 2000 M-क है यह डारिक्ट मटेग अटमीशन गेट सोडका डाएट अटमीशन दो यार्जाल बीस अचा रहीक चलो बीस कभी मिल गया है तो यह यह दिक लेते हैं आपको पता भी ताप पेंडमिक था तो पबलिक सेक्टर रेक्यूटमेंट हो नहीं रहा था तो मैक्सिमम लोगों ने जो है फॉर फैक्टर अब सेव्टी अप्लाई किया होगा तो थोड़ा हाई गया है इसके बाद OBC के लिए 836 इसा हाइस ठीक है हाइस वाला जो बच्चा था और 823 जो है यह लोवेस्ट वाला जो अप्लाई किया होगा एससी के लिए जो है एससी के लिए 806 यह हाइस गई सेबन टूटिफाइब लोवेस्ट जो है एससी में यह मिला कौन एरोईट इसका मतलब एक सीट रही होगी तो एक ही गंडिडिट को इनों ने लिया था तो वही हाइस्ट हो गया और लोएस्ट एक होगया तेक है सिविल वाले अपना आप देख सकते हो, अरो मतलब कितना गया है, सिविल के लिए जो है, दो हजार बीस में जनल के लिए 916 हाइस्ट और 778 जो है वो लोएस्ट, मेकैनिकल वालों के लिए OBC में, सोड़ी या, मेकैनिकल वालों के लिए 817 OBC और 707 लोएस्ट गया, ठीक है, फ मतलब एक या दो जो भी रहे होंगे, ठीक है, क्योंकि रेंज है, तो अवबेस्ट सी बात एक से जाला था, चलिए, मेकैनिकल वालों के लिए थोड़ा सा आपन देख लेते हैं, मेकैनिकल वालों के लिए कहांगे यह, लास्ट में है, 2020 में, 906 हाट, ये जनल के लिए मैक्स मैक्सिमम, 824 जो है, ये मैनिमम, स्ट के लिए 852 मैक्सिमम, 688 जो है, ये मैनिमम गया, ठीक है, वो भी स्ट के लिए, स्ट के लिए 752 मैक्सिमम गया, 650 मैनिमम गया, इस्ट के लिए 860 मैक्सिमम आया गया था, और 831 जो है, ये मैनिमम, फिर आपका ये पी, डवलुडी वाल मेकैनिकल एम्टेक का था 2020 का तो हमने 2021 और 2020 इन दोनों का डिसकस कर लिया ठीक है आपको वहां पर मुझे लगता था है 17-18 से मिल जाएगा डेटा मतलब पिछले 4-5 साल का डेटा जो है आप वहां पर देख सकते हो उनकी ऑफिसियल साइट पर तेक आएसे बैंगलावर की ऑफ करना चाहा रहे है इंटीग्रेटेड तो इंटीग्रेटेड में क्या कहानी रहने वाली है तो इंटीग्रेटेड में यह आएसे बैंगलोड नेजो है ऑफिसियल रिलीस दिया था चार माई 2021 को ठीक है क्योंकि बहुत सारा बच्छा सोचता है जिसको फ्रदर रिसर्च करनी है तो सोचता है कट अपर जैम नहीं चाहिए एक मिनट चबा हमें तो पीजदी वाला चाहिए एंटेग पीजडी इंटेग्रेड़ पीजडी 2020 कट आउफ एक मिनट जब में वन मिनट फिजिकल साइन्स अच्छा यह गलब गलत पीडियप जो है वह डाउनलोड हो गई है तो आप अफिसियल साइट से यह देख लेंगे यह देटा वहां पर पड़ा हुआ है इसमें देख आगे चल के फ्यूचर में रिसर्स करनी है तो अगर ऐसा कोई प्लान है तो आप डारिक्ट जो है वो पीजडी में इन्डॉल्में ले सकते हो वहां पर आपका एक या दो साल सेफ हो जाएगा तो होता कि आप अप्टेक में गए दो साल किसे प्रोजेक्ट पर काम करते हो फ जारिक प्रफसर को तीन-चार ब्सक्र Śर्णान नहेway तीन-चार स्टुटेंच जाएगा आप नहीठ सकते हो छो ठीक है कुछ पुराने प्रोफेसर होते हि उनको तो मतलब पता है लूप यसे मतलब ब्रेक करना है तो यह साह होगा तो अगर आपको प्रोभाड़ा व्रच अपना जो है फर्स समेस्टर पास हुआ, सेकंड समेस्टर से अमने प्रोजेक्ट अपना डिसाइड कर लिया गाइट के साथ मिलके, तो उसी से अपन काम करना सुरू कर देते हैं, तो उसमें क्या होता है कि जैसे नॉर्मल दो साल और पान साल लगा आपको दो साल M.T.E.G. मे साल ले तो हारली आपको max to max 6 साल देना परेगा, ठीक है, तो आपने कही 2-3 साल आपने सेफ कर लिए, ठीक है, दो सै तीन साल आपने क्या कर लिए, आपने सेफ बचा लिए, तो और दूसा क्या है कि M.T.E.G. कि लिए अगर आप देखोगे, तो हाई-गेट स्कोर कार जाता तो आपको क्या करना है कि अगर आपके रैंक थोड़ी से अच्छी नहीं है और आप देख रहे हो कि मुझे पीएश्डी करना है फ्रदर मतलब फ्यूचर में तो अभी से आप फिर से अपना टेक्निकल स्टॉंग करना सुरू कर दीजिए पीएश्डी के बारे में तोड़ा स पर मिल जाए तो आप देख लीजिए और जैसे फार्म आये आप फ्रिल कर दीजिएगा तो मोस्ट प्रोबली जो है वो आपका पीएश्डी में अड्मिशन हो जाएगा ठीक है अगर आप फ्यूचर को लेके मतलब रिसर्च को लेकि जदा मतलब इंट्रस्टेड हो ठीक है अजर्वाइस एम्टेक के लिए अगर हो एम्टेक के लिए मनें आपको बता दिया है कि क्या कटाफ रहने वाले मेकान कल के 2021 और 2020 के डेटा को देख के और बाकी और भी पीछे के अगर डेटा को आपको देखना है या पीछे के डेटा को भी देख सकते हो ठीक है अल्मोस क्योंकि कभी-कभी क्या होता है अच्छी रहेंग जब आ जाती तो हम बिल्कुल मुझा कैजूल हो जाते तो वैसा मत करिए का क्योंकि इंटर्व्यू का भी बढ़िया वेटिस होता है ठीक है तो अभी से लग्स आई एक दो तिन रिफ्रेस होके और मुस्परिली आपको ए झाल